हेलो फ्रेंट्स आज हम बात करेंगे बच्चों के नाभी याने कि उसके बेली बटन के बारे में जिसकी केर हम शुरू के 10-15 दिन में ही करते हैं क्योंकि जब बच्चा रहता है वह माके से अलग किया जाता है तो जो अमलाइकल कॉर्ड इसको कट किया जाता है याने कि पर कि अगजितना इंपर्ड़न से कि जब बच्चा मा이죠 में होता है माके पेट में होता है तब उसको जो नुटरिशन मिलता है मा जो भी खाती है उससे उसको जो कुछल के द्वारा बच्ससे की बॉटि में पहुचा हम जो बलड जाता है उसई सरा ूप MALT म पलड़न ब्लड जाता है उसे से उसका हाट भी पंप करता है तो इस गर्भवनाल का कितना इंपार्टेंस है और यह गर्भवनाल नावी से जूड़ी होती ही है यह तो आपको मालूम ही है और जब बच्चे की अमलाइकल काट कट की जाती है तो इसके अंदर थोड़ा रहता है और वह ब्लड सेव किया जाता है आजकल बहुत सारी काड़ ब्लड ब्लड बैंक्स हो गई है वह अच्छा खासा अमाउंट लेती है और फिर जो ब्लड उसको सेव करती है तो आगे चलके अगर बच्चे को कोई बड़ी बिमारी हो जाती है या उसके ब्लड रिलेशन में किसी को कोई तेल जो अगर आप बच्चे की बेली बटन याने की नाभी पर लगाएंगे तो उससे कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा बलकि उससे बच्चे को बहुत जादा फायदे होंगे तो चलिए मैं शुरू करती हूं उन तेलों के बारे में बताना आपको प्लीज डिप्ती पा आदाश तेज रहती है हमेशा और बच्चे को कभी कभी क्या होता है कि ड्राइज हो जाती है तो उसमें काफी फायदा होता है और बादाम का तेल लगाने से बच्चे की जो इसकी ने वह हमेशा गलो करती रहेगी अगर आग और आगे चलके जल्दी सफेद भी नहीं होंग अगर हम वांड्राप सरसो के तेल की जीसे मैंने पहले भी बताया है बच्चे की नाभी में लगाते हैं तो उससे बच्चे के पूरे स्कीन गलो करती है उससे बच्चे को बहुत फाइदा होता है और सबसे ज़्यादा बच्चे के जो होट फट जाते हैं अधिकतर वह और शाइन करवाने के लिए हमें सरसो का तेल उसकी नाभी में हर रोज लगाना चाहिए जो बड़े हो जाते से 15-20 साल के उनको पिंपल्स आने लग जाते हैं तो अगर वह दो बून नीम का जो तेल आता है किसी भी केमिस की दुकान से आप ले सकते हैं वह अगर अपनी नाभी में लगाएंगे तो उससे उनको बहुत आराम होगा इन पिंपल्स में तो मैंने यह जो बता हैं इसको लगाए जरूर क्योंकि इससे कोई साइड इफेक्ट बच्चे को होने वाला नहीं है उल्टा फाइदा ही होने वाला है तो इसमें से कम से कम एक ओईल ऐसा रखिए जो आप बच्चे को रोज लगाना शुरू कीजिए और पर एक बात का धियान रखिएगा कि जो यह आईल है यह प्योर होना चाहिए इसमें कोई खुश्बू बच्चे को नहीं होना चाहिए और दूसरा यह है कि हम जब आईल लगाए तो वह ड्रॉपर से लगाए क्योंकि हमको वन ड्रॉप ही डालना है तो यह तो आप आपके उंगली में ले लिजिए एक ड्रॉप या फिर सीधे बच्चे की नाभी में एक ड्रॉप डाल और इस हता को रात को लगाए तो यह अच्छा रहे गा पूरी राथ बच्चे की शरीर पे रहेगा और उसकी बाद में सुभ़़ जाए ले लिजिए ले लिए उसे क्लीन कीजिए और बाद में सूखे कपड़े से भी इसको ड्राइ कीजिएगा क्योंकि क्या होता है कि अगर बच्चे के नाभी में थोड़ा सभी पानी रह जाएगा तो इसको सर्दी बेटने के चांसे बढ़ जाते हैं तो इस बात का आप विशेज ध्यान रखिए और इस तरह से आप बच्चे को ऑईल उनकी नाभी में जरूर लगाईए अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करना बिल्कुल भी न भूलें और मेरे चैनल दिपती पाली टीवी को जरूर सब्सक्राइब करें